गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स अब स्टार्ट करेंगे हम chapter nine that is measurement इस चैप्टर में हम लोग लेंथ वेट एंड कैपेसिटी के मेजरमेंट्स कैसे करते हैं, उनके units को कैसे कन्वर्ट करते हैं एडिशन सब्ट्रैक्शन एंड उनके ऊपर जो बेस्ड वर्ड प्रॉब्लम्स होती हैं, उनको करना सीखेंगे। ठीक है? तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं लेंथ से। लेंथ मीन्स किसी भी चीज़ की लंबाई। ठीक है? तो जो लेंथ को मेज़र किया जाता है उसके लिए जो हमारे पास स्टैंडर्ड यूनिट है वो है मीटर, जिसको शॉर्ट में लिखते हैं स्मॉल एम। और मीटर से जो छोटी लेंथ होती हैं उनको हम मेज़र करते हैं सेंटीमीटर में, जिसको शो किया जाता है या शॉर्ट में लिखा जाता है C M, small C and M. ये देखा होगा आप लोगों ने, जो मीटर रॉड होता है या इंच टेप होते हैं उसमें जो मार्क होते हैं बहुत नज़दीक नज़दीक, ये जैसे इस पॉइंट से लेके इस पॉइंट तक जो ये लेंथ है ये है वन सेंटीमीटर। ठीक है, जो बड़ी लेंथ्स होती हैं उनको मेज़र किया जाता है किलोमीटर में, जैसे किन्हीं दो जगहों के बीच का जो डिस्टेंस होता है वो किलोमीटर में ही मेज़र किया जाता है। ठीक है, तो इसके लिए दो कुछ चीज़ें हमें याद रखनी है कि स्टैंडर्ड यूनिट है मीटर, जिसको लिखते हैं शॉर्ट में एम। छोटी चीज़ों को मेज़र करते हैं सेंटीमीटर्स में, जिसको शॉर्ट में लिखते हैं सी एम। डिस्टेंस को मेज़र किया जाता है किलोमीटर में, जिसको लिखते हैं small K and small M. ठीक, then one metre is equal to hundred centimetre, hundred centimetre को मिला के वन मीटर बनता है। And thousand metres equals to one kilometre, यानी थाउजेंड मीटर्स को मिलाकर वन किलोमीटर बनता है। ठीक है, अब जो लेंथ्स होती हैं उनको कैसे मेज़र किया जाता है, जो लेंथ्स हैं, जो छोटी लेंथ्स हैं उनको हम, जो हमारे पास रूलर होता है पेंसिल बॉक्स में, या जो ट्वेल्व इंचेस वाला यानी थर्टी सेंटीमीटर वाला रूलर होता है उसको यूज़ करते हैं। उससे जो बड़ी लेंथ्स हैं उनको मीटर रॉड से यूज़ मेज़र करते हैं। उससे जो थोड़ी बड़ी लेंथ्स हैं उनको जो टेप होता है, मेजरिंग टेप, उससे हम मेज़र करते हैं। और जो लेंथ होती है, डिस्टेंस होता है दो जगहों के बीच का, उनको किलोमीटर्स में मेज़र करते हैं। ठीक है, तो यहाँ एक छोटा सा क्विक असेसमेंट है, measure the length of the following object using a centimetre ruler. तो जो अगर हम सेंटीमीटर रूलर से इन चीज़ों को मेज़र करेंगे तो कितनी लेंथ आएगी उसको हमें यहाँ पर लिखना है। ठीक, तो ये मेरे पास जो से आपके पास भी हुआ है, ये मेरे पास एक सेंटीमीटर रूलर है, इससे हम मेज़र करते हैं। ब्रश जो है वो अप्रॉक्सीमेट सेवन सेंटीमीटर के करीब है। ठीक है, सेवन सेंटीमीटर। जो ये बोर्ड पिन है ये लगभग टू सेंटीमीटर के लगभग है, ठीक है? थोड़ी छोटी ही है उससे, पॉइंट्स में आ रहा है आंसर अभी। और ये जो है थ्री सेंटीमीटर है, ठीक है? इसके बाद इन लाइंस को मेज़र करना है। लाइंस को मेज़र करने के लिए क्या करते हैं, फर्स्ट पॉइंट ज़ीरो पे रखते हैं और जो है वो लास्ट पॉइंट होता है, यानी जो ए पॉइंट है उसको ज़ीरो पे रखेंगे और लास्ट कहाँ तक पहुँचेगा वो आपको अब जब आप रूलर से मेज़र करेंगे तो आपको और क्लियरली दिखाई देगा। ये थोड़ा मेटल वाला है, इसमें इतने क्लियर नहीं दिखाई दे रहा है। ये है फर्स्ट लाइन जो है फोर सेंटीमीटर की, ठीक है। देन जो पी क्यू लाइन दी हुई है वो है थ्री सेंटीमीटर्स की और एक्स वाई जो लाइन है वो है फाइव सेंटीमीटर्स की, ठीक है। तो आप इनको मेज़र करेंगे तो बिल्कुल एग्जैक्ट यही आएगा, इनको मेज़र करेंगे तो थोड़ा सा कम ज़्यादा आएगा क्योंकि इन लोग इनकी शेप थोड़ी अलग है इसलिए, ठीक। इसके बाद है conversion of metric units of length. It means कि मीटर को सेंटीमीटर में और किलोमीटर को मीटर में कन्वर्ट कैसे करते हैं। इनके लिए फोर अलग अलग रूल्स हैं। देखो, to convert metres to centimetres multiply by hundred. अगर हमें मीटर्स को सेंटीमीटर में कन्वर्ट करना होता है तो हम मीटर्स के नंबर को हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देते हैं। जैसे यहाँ वन मीटर को कन्वर्ट करना है, sorry one metre is equal to hundred centimetre लिखा है। एट मीटर को कन्वर्ट करना है तो एट को हंड्रेड से मल्टीप्लाई करा, एट हंड्रेड सेंटीमीटर आ गया। फिफ्टी टू मीटर्स को कन्वर्ट करना है तो फिफ्टी टू को हंड्रेड से मल्टीप्लाई किया, fifty two centimetre, fifty two hundred centimetre आ गया, ठीक है। सेकेंड रूल है <clears throat> सेंटीमीटर्स को मीटर्स में चेंज करना है तो उसके लिए क्या करेंगे हम, जो नंबर है हमारे पास सेंटीमीटर्स का उसको हंड्रेड से डिवाइड करेंगे, ठीक है। थर्ड रूल है to convert kilometres to metres multiply by thousand. अगर किलोमीटर्स को मीटर्स में कन्वर्ट करना है तो हम उसको थाउजेंड से मल्टीप्लाई करते हैं, एंड अगर मीटर्स को किलोमीटर्स में कन्वर्ट करना है तो उसको हम थाउजेंड से डिवाइड करते हैं, ठीक है। ये यहाँ पर एग्जाम्पल्स दिए हुए हैं, इनको हम एक्सरसाइज में अभी करेंगे कॉपी में तो आपको और क्लियर हो जाएगा। जैसे यहाँ पे है convert seven hundred centimetre into metres. जो सेवन हंड्रेड सेंटीमीटर है उसको मीटर्स में चेंज करने के लिए हम क्या करते हैं, सेंटीमीटर्स का जो नंबर दिया है उसको हंड्रेड से डिवाइड कर देते हैं, ठीक है। अब अगर मीटर सॉरी सेंटीमीटर एंड ये दिया हुआ है यहाँ पर मीटर्स एंड सेंटीमीटर्स में इसको कन्वर्ट करने के लिए, तब क्या करेंगे, जो एक तो सिंपल तरीका है, दूसरा है 265 को 100 से डिवाइड किया हंड्रेड से जब इसको डिवाइड करेंगे तो टू से हंड्रेड टू ज़ा टू हंड्रेड हो जाएगा और सिक्सटी फाइव जो है वो रिमाइंडर रह जाएगा। तो जो क्वोशेंट आएगा वो मीटर और जो रिमाइंडर रह जाएगा वो हो जाएगा सिक्सटी फाइव। जैसे टू हंड्रेड सिक्सटी फाइव को आप हंड्रेड से डिवाइड करेंगे तो हंड्रेड टू ज़ा two hundred and remainder sixty five. तो ये जो टू है ये मीटर्स में हो जाएगा और जो ये रिमाइंडर बचा है ये सेंटीमीटर रह जाएगा। और भी इजी तरीका क्या है, क्योंकि हम इसको हंड्रेड से डिवाइड कर रहे हैं, ये तो लेंदी प्रोसेस है, थोड़ा सा शॉर्टकट में भी एक मेथड है कि इसको हम अगर हंड्रेड से डिवाइड कर रहे हैं तो दो हंड्रेड में टू ज़ीरोज़, तो टू ज़ीरोज़ जो है वो सेंटीमीटर और बाकी जो थर्ड डिजिट बची वो मीटर्स। तो अभी ये तरीका आप लोगों को नहीं करना है, जो सही तरीका है, जो प्रोसेस है, उसी से आपको सॉल्व करके इसको फाइंड आउट करना है, ठीक है। इसी तरह यहाँ convert eight thousand six hundred six metres into kilometres and metres. तो क्या करेंगे, eight thousand six hundred six को थाउजेंड से डिवाइड करेंगे, ठीक है, और जो रह जाएगा वो मीटर बन जाएगा। जो डिवाइड होगा पूरा पूरा वो, या हम यहाँ और क्या कर सकते हैं, जो ये थ्री डिजिट्स हैं इनको अलग कर लेते हैं, ये मीटर हो गया और ये मीटर अलग हो गया, ये मीटर अलग हो गया। अब इन मीटर्स को हम जब थाउजेंड से डिवाइड करेंगे तो ये पूरा एट आ जाएगा और जो ये मीटर्स यहाँ बचे हैं ये इसमें ऐड होके मीटर्स रह जाएंगे, मतलब इसमें साथ में रहेंगे और ये मीटर्स रहेंगे और ये जो एट थाउजेंड मीटर्स हैं ये एट किलोमीटर्स बन जाएंगे, ठीक है। तो इसके लिए आप लोग अभी चैप्टर मैं आज यहीं तक आपको एक्सप्लेन करूँगी अभी, और इसमें आपको नोटबुक में अपनी थोड़ा सा काम इस चैप्टर से के लिए इंट्रोडक्शन के लिए लिखना है, जो कि यहाँ पर आप मेजरिंग ऑफ लेंथ के पॉइंट्स लिखेंगे, उसके बाद रूल्स ऑफ कन्वर्जन लिखेंगे कि किस किस तरह से रूल्स को यूज़ किया जाता है units को कन्वर्ट करने के लिए। Then जो Self Practice 9A है उसको हमें करना है, ठीक है। इसको करने के लिए फर्स्ट क्वेश्चन इसमें दिया हुआ है, convert the following as directed. Nine metre is equal to how many centimetre? तो one metre is equal to one hundred centimetre. So nine metre is equal to nine into hundred centimetre is equal to nine hundred centimetre, ठीक है। यही नाइन हंड्रेड हम यहाँ पर लिखेंगे, ठीक। Then seven kilometre is equal to how many metres? तो उसके लिए पहले लिखेंगे one kilometre is equal to one thousand metres. So seven kilometres is equal to seven into thousand metres and is equal to seven thousand metres. यही आंसर यहाँ पर लिखेंगे।
Okay, <clears throat> then 37 kilometers is equal to how many meters? तो 1 kilometers is equal to 1000 meters. 37 kilometers is equal to 37 into 1000 meters is equal to 37,000 meters. ठीक है, यही आंसर यहाँ लिखेंगे। The next is 5 metre 36 centimetre. अब इसमें क्या करना है, 5 मीटर अलग है, 36 सेंटीमीटर अलग है और हमें सेंटीमीटर में इसका आंसर लिखना है। तो हम इस 5 मीटर को चेंज करेंगे और उसमें 36 सेंटीमीटर को ऐड कर देंगे। तो 1 metre is equal to 100 centimetre, 5 metre is equal to 5 into 100 centimetre is equal to 500 centimetre. और ये 36 अब इसमें हम प्लस करेंगे तो ये हो जाएगा 36 सेंटीमीटर एंड आंसर होगा 536 सेंटीमीटर। ठीक है, 5 metre 36 centimetre is equal to metre को हमने, अ, सेंटीमीटर में चेंज किया और इन सेंटीमीटर्स को इसमें ऐड कर दिया, तो 536 centimetre. Now 24 metre 8 centimetre, पहले लिखेंगे 1 metre is equal to 100 centimetre. Now 24 metre 8 centimetre is equal to 24 into 100 centimetre plus 8 centimetre. 24 into 100, 2400 centimetre plus 8 centimetre, और ये हो जाएगा 2408 सेंटीमीटर। ठीक है, नाउ 2 किलोमीटर 264 मीटर, सेम इसी प्रोसेस से ये भी होगा। 1 kilometre is equal to 1000 metres, है ना। तो 1 किलोमीटर अगर 1000 मीटर्स है, 2 किलोमीटर को चेंज करेंगे तो 2 kilometre 264 metre is equal to 2 into 1000 metres plus 264 metres. 2 into 1000, 2000 metres plus 264 metres, और आंसर हो जाएगा 2264 मीटर्स। ठीक है, तो बस इतना ही काम आज आपको करना है। चैप्टर को जाओ, जो मैंने एक्सप्लेन किया है उसको थोड़ा सा ध्यान से पढ़ लेंगे। कोई पॉइंट अगर समझ में नहीं आता है तो मुझसे पूछ लेंगे। और नोटबुक में चैप्टर स्टार्ट करेंगे मेजरिंग ऑफ लेंथ के पॉइंट लिखेंगे, उसके बाद रूल्स ऑफ कन्वर्जन लिखेंगे एंड Self Practice 9A का फर्स्ट क्वेश्चन इसमें करेंगे और जो सेकंड क्वेश्चन है उसको हम बुक में ही करेंगे। ठीक है, तो सेकंड क्वेश्चन क्या है देखते हैं। सेंटीमीटर्स, मीटर्स एंड सेंटीमीटर्स, यानी जो ये यहाँ पे सेंटीमीटर्स दिए हुए हैं हमें, इनको हमें मीटर्स और सेंटीमीटर्स में अलग-अलग करके लिखना है। ठीक है, तो जब मीटर्स, सेंटीमीटर्स को मीटर्स में चेंज करने के लिए हम क्या करते हैं, हंड्रेड से डिवाइड करते हैं ना। तो हंड्रेड से डिवाइड करेंगे वर्बली, यहाँ पे हम पूरा हंड्रेड से डिवाइड नहीं करेंगे, उसके लिए भी जो मैंने आपको शॉर्ट मेथड बताया था उसको भी हम यहाँ यूज़ कर सकते हैं। जैसे हंड्रेड फोर ज़ा फोर हंड्रेड, तो फोर मीटर्स हो गया और zero centimetre. Then six hundred fifty centimetres, इसको जब हंड्रेड से डिवाइड करेंगे तो क्या होगा, जितने ज़ीरो हैं उतने डिजिट रिमाइंडर होती है। अगर याद होगा आपको डिवीजन जब हम लोग कर रहे थे तो करते हैं ना कि जिस, अ, टेन, हंड्रेड, थाउजेंड ऐसे नंबर्स से जब हम डिवाइड करते हैं तो जितने ज़ीरो होते हैं राइट साइड से उतनी डिजिट्स रिमाइंडर होती हैं और बाकी नंबर क्वोशेंट होता है। तो यहाँ भी वही है, जो रिमाइंडर है वो सेंटीमीटर है और जो क्वोशेंट है वो मीटर है। तो अगर हम इसको हंड्रेड से डिवाइड कर रहे हैं तो हंड्रेड में टू ज़ीरोज़ होते हैं, वन टू ज़ीरोज़, ये टू डिजिट जो है ये हो गई सेंटीमीटर्स और जो ये एक डिजिट रह गई वो हो गई मीटर्स। इसमें भी टू डिजिट जो है वो सेंटीमीटर्स एंड जो एक डिजिट रह गई क्वोशेंट है वो मीटर्स। 965 को हंड्रेड से डिवाइड करेंगे तो 65 रिमाइंडर आएगा, तो 65 है सेंटीमीटर्स एंड 9 जो है वो क्वोशेंट और वो है मीटर्स। नाउ 2425, ये फोर डिजिट्स हैं तो हंड्रेड से ही इसको डिवाइड करना है हमें, क्योंकि हम इसको मीटर्स और सेंटीमीटर्स में कन्वर्ट कर रहे हैं। तो हंड्रेड में टू ज़ीरोज़ होते हैं, इधर से टू डिजिट्स जो हैं ये होंगी सेंटीमीटर और जो दो डिजिट्स रह गई हैं वो होंगी मीटर्स। ठीक है, नाउ बी पार्ट में मीटर्स दिए हुए हैं, किलोमीटर्स और मीटर्स में कन्वर्ट करना है। प्रोसेस वही है, इसमें हम थाउजेंड से डिवाइड करेंगे। यहाँ हमने हंड्रेड से डिवाइड किया था, यहाँ हम थाउजेंड से डिवाइड करेंगे। थाउजेंड से डिवाइड करेंगे तो राइट साइड से थ्री डिजिट्स जो है वो रिमाइंडर हो जाएंगी और जो ल-, और डिजिट्स बचेंगी बाकी वो क्वोशेंट रहेंगी। तो जो रिमाइंडर है वो मीटर्स में चला जाएगा और जो क्वोशेंट है वो किलोमीटर्स में। ठीक है, तो 540 metres and six kilometres. Eight thousand three, तो वन टू थ्री डिजिट्स में क्या है? Zero zero three, it means three metres and eight centimetres. And last one seven thousand eight hundred forty seven, तो एट हंड्रेड फोर्टी सेवन मीटर्स और सेवन जो है वो किलोमीटर्स। ठीक है, तो ये Self Practice 9A तक आपको वर्क आज कंप्लीट करना है। सिलेबस हमारा बहुत ज़्यादा बचा हुआ है अभी, इसलिए हम लोगों को थोड़ा ज़्यादा ज़्यादा वर्क एक दिन में फिनिश करना होगा। ठीक है, तो आज जितना भी वर्क मैंने आपको बुक और कॉपी में करने के लिए कहा है उसको आप लोग आज ही कंप्लीट करेंगे। ओके।